भागलपुर जिले में कोरोना पेशन्ट की संख्या में नौ और केस सामने आए हैं जिसमें गोराडी में तीन सब और में पांच भागलपुर अलिगंद में एक केस पाया गया है। जनता ने सरकार से अपील की है कि प्रवासी मजदूरों को कॉरेंटाइन सेंटर में ही रखा जाय ताकि जनता के संक्रमिक होने का खत्रा कम रहे। और जैसी हमारी तीन को पता चली उसको एक घंटे कंदर हम लोग अल्प संखेर कलन चातरावास में कुरेंटीन कड़ाते हुए सेंप्लिंग कर गया था। और उसका रिजर्ट ही कलाया और तीनों पोचिप बाये तो बंबाइस जो आया हुए तो हो घर में रह रह रहा है ते या कुरेंटीन सेंटर में वह आये और गाउं जैसी आये और एक घंटे कंदर में उसको एमुलेंस टेडिकेटें अब्लेंस के दूरा अब लोग अलब सेंखेर कलाया चातरावास कोईटेंसेटर में आवासित किये और वहीं पर उसका सेंपल लिया गया और तब से लेकर वह वहीं रढ़ देख तो जनता से आप लगों किस ता साहुआं कर रहा है सब्सक्राइब जो की गोराडी परखंड के जो पूरे आमान ह यहां जारा मेड़ी यह है कि शोशल डिस्टेंसिंग का पालम करें यह जुस्मन अध्रिस्या है यह वाई से नहीं पहलता है यह टच करने से पहलता है वह सब्सक्राइब किया जाए और संजब बढ़ते हैं जबता कि जबता सैयोग ना करें इसमें तो इसको कंट्रोल कर प सब्सक्राइब करें और सबसे जरूरी है सोशल डिस्टेंसिंग और अपना घर पे रहें और सुरक्षित रहें घर से बाहर ना निकलें अपने हाथ को दिन में कम स्कम 20-30 वार इसको सामुन पाने से दोए तो लाइप 24 इंडिया लिए भी सर आप से आप जंता के बीच में सब्सक्राइब करें हैं क्योंकि आप आपनों तस्ते हुए परता नहीं कि हम लोग जाते हैं यहां से भी हमको सुस्रा मिलती है वहां जाकर करके हमारी मोगाल टिंग दोरह उसको जांच किया जाता है और फिर लगता है तो उसको प्रॉण पर पर उसम्टम है तो उसको अभी यो टेंड है वो तवाच चेंज हो गिया पहले था कि सिंटम में क्या हो गवागा पूर गाओ मैं तर पर चमोहदे के आबास में खड़ा हो में रशीद आलम मैं सर जनना जा रहा हूं कि सर आपके जो पंचायत में आपके गाओ जो गुद ये अगर पूर में पेसेंट लाटके एक ही था ये आपके महरास्ट के महरास्ट से हैं ये आया है तीनदे इतीन बंदे आकरके वह पता नहीं कहां आगे कि ट्रेंड सभा राथ आगे उतर घा उतर गिया सांधिस एंदर बारेस पाही चाहिए अधार आ वह उतर गया बाइब आगे अधिर वहां से पैदाल वहराया लोगों नो उसे टॉर्चर किया कि तो भाई तुम कहां से आरे क्या रहे तो तो एसे तुरत ही गाव महला हुआ कि तो भावचा रहा इसका जो है चेक लिया जाए तो वो फर्म हेल्ट सेंकर में थामा में इसे में फर्म किया उ वही लगवसाई चाचाव में उनको यहां से तीनों व्यक्ति को ले गिया है अभी उहां करीब पैदिस लोग रह रहे हैं और इसके बाद भी अगर कुछ लोग आते हैं तो उट के लिए और पंचाइतों में और बड़े-बड़े अस्कूलों में हम लोग और प्रटैनी से आप लोग भी अपने अस्तर से जाके देख सकते हैं लेकिन नियम के अनुपालन करते हुए क्योंकि अंदर पर्तिबंधित है और अभी तब कोई सिकाईत किसी का खाने पीने का नहीं किता है